So this is updated version. सबसे पहले हम बात करें कि what is mean by tax, क्योंकि इंट्रोडक्शन तो हो चुका हुआ है, पेपर पैटर्न वगैरह हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम डायरेक्टली बात कर रहे हैं अबाउट द टैक्स। टैक्स क्या है? टैक्स कहा जाता है कि these are said to be mandatory payments, ये लाजमी पेमेंट्स हैं जो कि इंडिविजुअल से, कॉरपोरेशन से कलेक्ट की जाती हैं, गवर्नमेंट उन्हें कलेक्ट करती है। क्यों कलेक्ट करती हैं? ताकि गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ को फंड किया जा सके। गवर्नमेंट की डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं जिन्हें फंड करने के लिए ये अमाउंट इंडिविजुअल से और कॉरपोरेशन से कलेक्ट की जाती है। पर्पस ऑफ टैक्स मतलब टैक्स के लिए जो मनी रेज की जाती है, टैक्स के थ्रू जो मनी रेज की जाती है वो डिफेंस पर्पस के लिए रेज की जाती है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को मेंटेन करने के लिए रेज की जाती है, ओवरसीज़ एड और गवर्नमेंट और पार्लियामेंट्री कॉस्ट को मीट करने के लिए, पूरा करने के लिए ये रकम हासिल की जाती है। रिमेंबर, जैसे जैसे गवर्नमेंट के ऑब्जेक्टिव चेंज होंगे, टैक्सेशन की पॉलिसीज़ भी उसके अकॉर्डिंग चेंज होती जाएंगी। डिफरेंट फैक्टर्स हैं कि जो गवर्नमेंट की टैक्सेशन पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। हम उन्हें क्लासीफाई करते हैं as economic factor, social factor और एनवायरमेंटल फैक्टर। अब इकोनॉमिक फैक्टर में क्या शामिल है? टैक्स की मदद से आप सर्टन एक्टिविटीज़ को इनकरेज भी कर सकते हैं, उनकी हौसला अफजाई भी कर सकते हैं और सर्टन एक्टिविटीज़ को डिस्करेज भी कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे F6 ACCA में यूके के tax system के बारे में पढ़ रहे हैं, तो यूके tax system सर्टन चीज़ों को इनकरेज करता है। उसमें पहली क्या चीज़ है जिसे इनकरेज किया जाता है? That is saving. सेविंग को इनकरेज किया जाता है। कैसे इनकरेज किया जाता है? टैक्स इंसेंटिव दिए जाते हैं सेविंग अकाउंट पे। यानी आप आगे जाके आप पढ़ेंगे कि इंडिविजुअल सेविंग अकाउंट ओपन अगर आप करें और उससे आपको जो इनकम हासिल हो वो भी आपकी एग्जेम्प्ट है, और जो भी अमाउंट उस इंडिविजुअल सेविंग अकाउंट में मौजूद है उसे डिस्पोज ऑफ करने से अगर आपको कोई कैपिटल गेन हासिल होता है तो वो भी आपके लिए एग्जेम्प्ट है। सो इस तरह यूके गवर्नमेंट, यूके का इदारा एचएमआरसी इनकरेज करता है सेविंग को। सेकेंड, ये इनकरेज करते हैं कि चैरिटेबल डोनेशन लोग दें, ज़्यादा से ज़्यादा डोनेशन इंडिविजुअल या कॉरपोरेशन ज़्यादा से ज़्यादा दें। इंडिविजुअल के हवाले से ये कैसे इनकरेज किया जाता है? उन्हें टैक्स रिलीफ ऑफर किया जाता है। जैसे कि एक एग्जांपल है गिफ्ट एड डोनेशन। तो इसमें क्या होता है कि आपके पास ये रिलीफ कैसे प्रोवाइड किया जाता है, सिंपली अभी हम इसे डिस्क्राइब करते हैं कि आपका जो रेट बैंड है ना, यानी एक लिमिट है कि जिस लिमिट तक आपका बेसिक रेट बैंड अप्लाई होता है उसे एक्सटेंड कर दिया जाता है। इस तरह से रिलीफ प्रोवाइड किया जाता है। बट इस रिलीफ प्रोवाइड करने की डिटेल हम आगे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।
तीसरी सूरत इंकरेजमेंट की वो ये है कि इंटरप्रेन्योर और इन्वेस्टर को इनकरेज किया जाता है, उन्हें भी टैक्स रिलीफ अलाउ किए जाते हैं, ऑफ़र किए जाते हैं जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट स्पेसिफिक स्कीम में की हुई हैं उनके लिए। सो ये तीन चीज़ें हैं जिसे यूके टैक्स गवर्नमेंट या यूके एचएमआरसी इदारा इनकरेज कर रहा है, सेविंग, चैरिटेबल डोनेशन और इंटरप्रेन्योर एंड इन्वेस्टर। और डिस्करेज ये किस चीज़ को करते हैं? स्मोकिंग को करते हैं, यूज़ ऑफ अल्कोहल को करते हैं और प्राइवेट मोटरिंग को डिस्करेज करते हैं। तो कैसे डिस्करेज किया जाता है? स्मोकिंग की जो चीज़ें हैं, जो अल्कोहलिक प्रोडक्ट हैं और जो प्राइवेट मोटरिंग है, उस सिलसिले में पेट्रोल की जो कॉस्ट है उन सब पे हैवी सिग्निफिकेंट टैक्सेस इम्पोज कर दिए जाते हैं। सोशल फैक्टर की बात करें तो टैक्स जो है यूज़ होता है ताकि आप इनकम और वेल्थ को रीडिस्ट्रीब्यूट करें। डिफरेंट टाइप ऑफ टैक्स के डिफरेंट सोशल इफेक्ट्स हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें about the direct tax, direct tax base करता है इनकम पे, गेन पे और वेल्थ पे। और सोशल इफेक्ट इसका क्या है कि जो पर्सन इनकम या गेन हासिल कर रहा है या वेल्थ जिसे हासिल हो रही है उसी को ये टैक्स पे करना पड़ेगा, किसी और को नहीं। So this is the social effect. Direct tax directly उसी पर्सन पे इम्पोज किया जाता है कि जिसने इनकम अर्न की है या जिसने कैपिटल गेन हासिल किया है या जिसे इनहेरिटेंस टैक्स, इनहेरिटेंस में आ, कोई जायदाद वगैरह मिली है तो उसे इनहेरिटेंस टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये सब एग्जाम्पल हैं डायरेक्ट टैक्स की कि उसी पर्सन को पे करना पड़ेगा कि जिसको बेनिफिट रिसीव हुआ है। सेकंड है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स आपके पास आपकी इनकम की बेस पे इम्पोज नहीं किया जाता, आपने जो गेन हासिल किया है या जो वेल्थ है उसकी बेस पे इम्पोज नहीं किया जाता। इंस्टेंट ये इम्पोज किया जाता है कंजप्शन पे, खर्च करने पे। सो ये इनडायरेक्टली जो है वो सेविंग को इनकरेज कर रहा है कि आपकी कंजप्शन पे टैक्स इम्पोज किया जा रहा है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा सेव करें। प्रोग्रेसिव टैक्स जो सिस्टम फॉलो किया जाता है कि जिसने जितनी ज़्यादा इनकम अर्न किया है उसे ज़्यादा पोर्शन ऑफ इनकम पे ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा, यानी higher tax for higher earner, higher tax for higher earner. So ऐसी सूरत में हम हायर अर्नर पे हायर टैक्स इम्पोज कर रहे हैं। कहा जा सकता है कि उन लोगों को टारगेट किया जा रहा है कि जो हाई इनकम अर्न करते हैं। अब अगर हम बात करें एफिशिएंट tax system की, तो एफिशिएंट tax system वो कहलाता है कि जहाँ पे cost of collecting the tax जो है वो कम हो as compare to the amount of tax collected, यानी जितना टैक्स आप कलेक्ट कर रहे हैं वो ऑब्वियसली ग्रेटर होना चाहिए और उस टैक्स को कलेक्ट करने की जो कॉस्ट खर्च हो रही है वो कम होनी चाहिए।
एनवायरमेंटल फैक्टर के हवाले से हमारे पास क्लाइमेट चेंज लेवाए है। ये इनकरेज करता है कि लोग individuals in the society reduce करें consumption of energy. Landfill tax है टू इनकरेज रिसाइकलिंग, कैसे? By taxing waste which has to be stored. इसके अलावा taxation of car, private fuel जो कि एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड किया जाता है वो भी कार की सी ओ टू एमिशन की बेस पे इम्पोज किया जाता है। टैक्सेशन प्रिंसिपल्स को डिस्कस करते हैं। सो, सबसे पहली बात है प्रोग्रेसिव टैक्सेशन सिस्टम है, यूके में फॉलो किया जाता है। ये क्या सिस्टम है कि जैसे जैसे आपकी इनकम राइज होती है, इंक्रीज होती है, प्रोपोर्शन ऑफ टैक्स भी इंक्रीज हो जाता है। इनकम टैक्स आपके पास यूके में इनकम टैक्स प्रोग्रेसिव टैक्सेशन की एग्जांपल है। कैसे कि आपके पास यूके में जो बेसिक रेट बैंड है, जिसे बेसिक रेट बैंड कहा जाता है, that is for the individuals who are earning up to 37,700। वो इंडिविजुअल जो 37,700 तक अर्न कर रहे हैं वो बेसिक रेट बैंड पे लाया करते हैं और उन्हें अपनी इनकम का 20% एज टैक्स पे करना है। देन आ जाती है बात हायर रेट बैंड की कि अगर एक इंडिविजुअल जिसकी इनकम 37,700 से ज़्यादा है एंड अप टू 1,50,000 है, he has to pay tax at the rate of 40%। लेकिन यहाँ पे ये याद रखना है कि उसे सिर्फ एक्सेस पोर्शन पे ही 40% टैक्स पे करना है। फॉर एग्जांपल एक पर्सन की इनकम अगर 40,000 है, अगर एक पर्सन की इनकम 40,000 है तो इसका मतलब है फर्स्ट 37,700 की जो उसकी इनकम है उस पर वो 20% टैक्स पे करेगा और जितनी इनकम उसकी इस रेट बैंड से इंक्रीज़ हो रही है यानी 2300, इस पे उसे 40% टैक्स पे करना पड़ेगा। इट डजेंट मीन कि आपके पास 40 की 40,000 की इनकम पे 40% टैक्स पे करना है, राइट। एंड अगर किसी पर्सन की इनकम 1,50,000 से भी अबव है तो जितना पोर्शन ऑफ इनकम उसका 1,50,000 से ज़्यादा है उस पर उसे 45% टैक्स पे करना होगा। So these are the rate band जो कि अप्लाई होते हैं यूके में और एज यू कैन सी आप देख सकते हैं कि इसमें हाई इनकम अर्नर को हाई रेट पे टैक्स पे करना है। So that is the system which is known to be, जिसे कहा जाता है प्रोग्रेसिव टैक्सेशन। नेक्स्ट बात आ जाती है रिग्रेसिव टैक्सेशन की, कि इनकम जैसे आपकी राइज होती है, इंक्रीज होती है, जो आप प्रोपोर्शन ऑफ टैक्स पे कर रहे हैं वो कम हो जाएगा। सो इसका मतलब है कि ग्रेटर प्रोपोर्शन ऑफ इनकम जो है लो अर्नर पे करेंगे as compare to high earner.
एग्जाम्पल इसकी है tax on litre of petrol it remains the same. तो अगर एक पर्सन की इनकम वन लाख है और वो टू थाउजेंड टैक्स पे करता है, it means कि वो अपनी इनकम का टू परसेंट एज टैक्स पे कर रहा है। अब अगर उसकी इनकम बढ़कर दो लाख हो जाए तो उसकी जो पेट्रोल की कंजप्शन है उसमें कोई इजाफा नहीं हो रहा, तो ऐसी सूरत में वो जो पेट्रोल पे टैक्स पे कर रहा है it remains the same, वो सेम रहेगा, दो हज़ार ही रहेगा। बट अगर अब हम उसकी प्रोपोर्शन को कंसिडर करें तो now the proportion of amount he is paying as tax, वो जो टैक्स पे कर रहा है वो वन परसेंट रह जाती है। सो, अगर एक पर्सन की इनकम वन लाख है एंड he is paying और वो पे कर रहा है टू थाउजेंड टैक्स, तो इसका मतलब है वो टू परसेंट अपनी इनकम टैक्स की सूरत में पे कर रहा है। अब अगर उस पर्सन की इनकम बढ़कर टू लाख हो जाती है तो उसकी पेट्रोल की कंजप्शन नहीं बढ़ रही, पेट्रोल पे जो वो टैक्स पे कर रहा है वो भी सेम रह रहा है, तो ऐसी सूरत में ये जो टू थाउजेंड वो टैक्स पे कर रहा है ये टोटल इनकम का वन परसेंट हो जाता है। तो जैसे इनकम राइज हुई, प्रोपोर्शन ऑफ इनकम जो वो अर्न कर रहा था उसका जो वो टैक्स पे कर रहा था, टैक्स प्रोपोर्शन उसका रिड्यूस हो गया। थर्ड है प्रोपोर्शनेशन, प्रोपोर्शनल टैक्सेशन, कि जैसे इनकम राइज होती है प्रोपोर्शन ऑफ टैक्स आपका सेम ही रहता है, यानी कुछ भी आपकी इनकम है ten percent of of your earning will be paid as tax. Then है एड वैलोरम प्रिंसिपल, कि टैक्स कैलकुलेटेड किया जाता है as a percentage of value of item. जैसे कि वैट है, वैल्यू एडेड टैक्स है, यूके में ज़्यादातर चीज़ें जो सेल की जाती हैं उस पर ट्वेंटी परसेंट वैट चार्ज किया जाता है। तो ये यहाँ पे इनकम पे नहीं, इंस्टेड आपके कंजप्शन पे टैक्स पे किया जा रहा है। Tax system जो यूके में है उसे एडमिनिस्टर जो कर रहा है इदारा, जो उसको चला रहा है इदारा, उस इदारे का नाम है H M R C, Her Majesty Revenue Collection. अब इसमें आपके पास डिफरेंट टाइप ऑफ टैक्सेस हैं। First and most important income tax, जो कि इंडिविजुअल को अपनी अर्निंग पे पे करना है। ये अर्निंग चाहे उसने एम्प्लॉयमेंट इनकम से अर्न करके हासिल की है या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के हवाले से हासिल की है या इन्वेस्टमेंट इनकम की उसकी अर्निंग है, इस पे उसे टैक्स पे करना पड़ेगा। That is known to be income tax. Second है नेशनल इंश्योरेंस कंट्रीब्यूशन, ये भी इंडिविजुअल को पे करना है, चाहे वो एम्प्लॉयड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है, अपनी अर्निंग पे इसका अपना स्पेसिफिक क्राइटेरिया है। हाँ, अपार्ट फ्रॉम इंडिविजुअल इसे बिजनेस को भी पे करना है। Business means sole trader and company को in relation to their employee, अपने एम्प्लॉयज़ के हवाले से। सो इसके अपने स्पेसिफिक रूल्स हैं कि बिजनेस को कब पे करना होता है कब नहीं, इसके कुछ रूल्स हैं, कुछ क्राइटेरिया है, कुछ लिमिट्स हैं।
जिसके मुताबिक इसे पे करना होगा। नेक्स्ट है capital gain tax payable by individual on the disposal of certain type of capital asset. कि जैसे हम नॉन करंट एसेट सेल करें तो उसको सेल करने पे हमें जो प्रॉफिट हो वो हमारा गेन कहलाता है। tax system में आपके पास आप अपने कैपिटल एसेट्स को जब सेल करते हैं, उनको सेल करने पे जो आपको बेनिफिट हो रहा है that is known to be capital gain. अब इसमें फ़र्क क्या है नॉर्मल नॉन करंट एसेट और कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में? कैपिटल एसेट में लैंड, बिल्डिंग एंड शेयर्स भी शामिल हैं और इसके अलावा इसमें एंटीक्स और पेंटिंग्स भी शामिल होंगे। कैपिटल एसेट की डेफिनेशन में आपके पास शेयर भी हैं, यानी शेयर सेल करने पे भी अगर आपको गेन हासिल हो रहा है तो वो भी आपका कैपिटल गेन है। एंटीक या पेंटिंग सेल करने पे अगर आपको गेन हासिल हो रहा है तो वो भी आपका कैपिटल गेन है। नेक्स्ट है इनहेरिटेंस टैक्स। ये एग्जीक्यूटर को पे करना है on the value of estate of deceased person, right. इसके अलावा सर्टन गिफ्ट्स पे भी ये पे किया जाता है during the individual's life time, तो उस टैक्स को नाम दिया जाता है इनहेरिटेंस टैक्स। Then है कॉरपोरेशन टैक्स। कंपनीज को अपनी इनकम पे भी और गेन पे भी जो टैक्स पे करना है वो कैपिटल गेन कॉरपोरेशन टैक्स है। इंडिविजुअल को अपनी इनकम पे जो टैक्स पे करना है वो इनकम टैक्स है। इंडिविजुअल को अपने कैपिटल गेन पे जो टैक्स पे करना है वो कैपिटल गेन टैक्स है। लेकिन कंपनीज को अपनी इनकम पे भी और अपने गेन पे भी जो टैक्स पे करना है that is named as corporation tax, उसे कॉरपोरेशन टैक्स कहा जाता है। एंड लास्ट है value added tax. It is payable on the supply of goods and services. और कौन पे करता है इसे? इसे फाइनल कंज्यूमर पे करता है। The final consumer pay the tax on the supply of goods and services. इसके अलावा टैक्स को एक और तरह से भी क्लासिफाई किया जाता है एज डायरेक्ट और indirect tax and capital and revenue tax. Direct tax जैसे भी बात हुई, अ टैक्स जो कि that a person or organization pays directly to the entity imposed it. तो ये वो टैक्स है कि जो इंडिविजुअल को या ऑर्गेनाइजेशन को पे करना है उस एंटिटी को, जैसे कि H M R C U K में टैक्स एडमिनिस्टर करने का अदारा है उसको, जिसने उसे उस पर इम्पोज किया है। These taxes are charge on income, कि इंडिविजुअल की और एक कंपनी की इनकम पे चार्ज किए जाते हैं, उनके कैपिटल गेन पे चार्ज किए जाते हैं, उनकी वेल्थ पे चार्ज किए जाते हैं। डायरेक्टली कलेक्ट किए जाते हैं टैक्स पेयर से। एग्जाम्पल इसकी फिर क्या आ जाएंगी आ जाएंगी income tax, corporation tax, capital gain tax, inheritance tax and national insurance contribution. ये सब एग्जाम्पल हैं डायरेक्ट टैक्सेस की।
Indirect taxes, taxes that can be passed on to another entity और इंडिविजुअल, जो दूसरी एंटिटी को, दूसरे इंडिविजुअल को पास ऑन कर देते हैं। जैसे कि अगर फैक्ट्री मैन्युफैक्चरर पे कोई टैक्स इम्पोज किया जाता है तो वो उसे ट्रांसफ़र कर देता है होलसेलर को, होलसेलर आगे ट्रांसफ़र कर देगा टैक्स का बर्डन रिटेलर को, और रिटेलर फिर फर्दर चार्ज करेगा अमाउंट किससे, फाइनल कंज्यूमर से। तो एग्जांपल इसकी हैं एक्साइज ड्यूटी जो कि इम्पोज की जाती है सिगरेट्स पे, अल्कोहल पे और VAT. These are the example of indirect taxes. Revenue and capital taxes, revenue taxes कहा जाता है उन टैक्सेस को कि जो कि इनकम पे चार्ज किए जाएं, और कैपिटल टैक्सेस उन्हें कहा जाता है जो कि कैपिटल गेन या वेल्थ पे चार्ज किए जाएं। अब हम कुछ बात करते हैं about these different taxes, whether these are direct और इनडायरेक्ट, क्या ये डायरेक्ट हैं या इनडायरेक्ट हैं या कैपिटल या रेवेन्यू है। जैसे पहली बात हम करें इनकम टैक्स की, तो इनकम टैक्स आपका डायरेक्ट टैक्स है। कैपिटल है या रेवेन्यू है, this is said to be revenue क्योंकि ये इनकम पे इम्पोज किया जाता है। And suffer by the individual, वो इंडिविजुअल इसे सफ़र करते हैं जो इनकम ये अर्न कर रहे हैं, तो इंडिविजुअल सफ़र करेंगे इसे। कैपिटल गेन टैक्स, ये भी डायरेक्ट टैक्स है and it is not said to be revenue tax, ये आपके पास रेवेन्यू टैक्स कहलाएगा या कैपिटल टैक्स। तो ये इनकम पे चूँकि इम्पोज नहीं होता तो इसलिए इसे रेवेन्यू नहीं कहा जाता बल्कि कैपिटल कहा जाएगा। This is the form of capital tax. And suffer कौन करेगा? वही इंडिविजुअल इसे सफ़र करेंगे जिन्होंने कैपिटल गेन हासिल किया है। Corporation tax, again this is also said to be direct tax, ये भी डायरेक्ट टैक्स है एंड इसे हम नाम देते हैं कि ये रेवेन्यू भी है एंड कैपिटल भी है। जैसे हमने बात की कि कॉरपोरेशन टैक्स पे किया जाता है कंपनीज की इनकम पे जो उन्होंने बिजनेस से हासिल की और कैपिटल गेन पे भी। तो चूंकि ये कंपनी की इनकम पे इम्पोज किया जाता है इसलिए ये रेवेन्यू टैक्स है, और कंपनी के कैपिटल गेन पे भी इम्पोज किया जाता है इसलिए ये कैपिटल टैक्स भी है। सफ़र कौन करेगा इसे? यूके बेस्ड जो कंपनीज हैं वो इसे सफ़र करेंगे। इनहेरिटेंस टैक्स, ये भी डायरेक्ट टैक्स है लेकिन ये इनकम पे इम्पोज नहीं किया जाता तो इसलिए ये कैपिटल फॉर्म है टैक्स की।
और इंडिविजुअल जो ये स्टेट वगैरह रिसीव करते हैं these have to suffer this tax right so ये वेरी इंपॉर्टेंट है ये डिस्टिंग्विश करना कि ये tax system जो है, ये टैक्सेशन की जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं whether these are direct or revenue and these can be asked और ये आपसे पूछे जा सकते हैं एमसीक्यूज में। N I C again direct tax है और ये भी आपका रेवेन्यू टैक्स है क्योंकि आपकी इनकम पे इम्पोज किया जाता है, चाहे आप एम्प्लॉयड हैं चाहे आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। और यहाँ पे इसे सफ़र करते हैं एम्प्लॉयज़, सेल्फ एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर, यानी एम्प्लॉयज़ को भी ये पे करना पड़ता है, एम्प्लॉयर को भी पे करना पड़ता है और जो पर्सन अपना बिजनेस कर रहा है उसे भी ये टैक्स पे करना पड़ेगा। वैट आपके पास इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ टैक्सेशन है और इसे हम कहेंगे कि ना ही ये कैपिटल है और ना ही ये रेवेन्यू है, neither capital nor revenue. Why so? क्योंकि ये आपकी इनकम पे या आपके एसेट्स पे इम्पोज नहीं किया जाता, ये आपकी कंजप्शन पे इम्पोज किया जाता है और फाइनल कंज्यूमर जो भी है वो इसे सफ़र करेगा। जैसे बात हुई कि एक फैक्ट्री पे अगर टैक्स इम्पोज किया गया है तो फैक्ट्री वाले वही अमाउंट टैक्स की चार्ज करके होल सेलर से वो रिकवर कर लेंगे, होल सेलर आगे रिटेलर से रिकवर करेगा और रिटेलर फाइनल कंज्यूमर से। नाउ हम बात करते हैं sources of revenue law and practice की। तो प्राइमरी लेजिस्लेशन कहा जाता है एक्ट्स ऑफ पार्लियामेंट्स जो कि बेसिक प्रिंसिपल तय करते हैं। सेकेंडरी लेजिस्लेशन ये वो स्टैट्यूटरी इंस्ट्रूमेंट हैं जो डिटेल देते हैं कि लॉ को कैसे अप्लाई किया जाए। एंड केस लॉ यानी प्रीवियस जो भी केसेस हैं उनके फैसले को कंसिडर करते हुए लॉ को इंटरप्रेट किया जाता है कि प्रीवियसली दो पर्सन के दरमियान या टैक्स अथॉरिटीज़ और एक इंडिविजुअल के दरमियान कुछ डिसएग्रीमेंट हुआ था, उसका जो भी फैसला कोर्ट ने किया था उसी को इंटरप्रिटेशन कंसिडर किया जाता है, लॉ की कोर्ट की तरफ से interpretation. Sources of revenue law practice में इनकी कोई लीगल फोर्स नहीं है। ये बात भी एक आ, किसी बुक में एमसीक्यू में पूछी गई है कि किसकी लीगल फोर्स है या नहीं है। तो फर्स्ट बात ये कि sources of revenue law practice जो हैं उनकी कोई लीगल फोर्स नहीं है, ये जस्ट यूज़फुल गाइडलाइन है। ये आपको सिर्फ गाइड करते हैं ताकि आप लॉज को समझ सकें, उन्हें कैसे इम्प्लीमेंट किया जाता है इम्प्लीमेंट कर सकें। फर्स्ट इसमें आ जाती है आपके पास स्टेटमेंट ऑफ प्रैक्टिस। ये एच एम आर सी की इंटरप्रिटेशन है about law. Statement of practice क्या है? It is H M R C's interpretation of law.
And it provide clarification और डिटेल कि कैसे रूल्स को अप्लाई किया जाए। तो इसमें स्टेटमेंट ऑफ प्रैक्टिस में ये क्लैरिफिकेशन दी जाती है, डिटेल बयान की जाती है कि कैसे रूल को अप्लाई किया जाए। नेक्स्ट आ जाती है आपके पास extra statutory concession. It allow relaxation of strict letter of law in certain circumstances. कि आपके पास इन सर्टन सर्कमस्टांसेस लॉ में कुछ कंसेशन दी जाती है, कुछ रिलैक्सेशन दी जाती है, ये वो बयान करता है। Why? To avoid undue hardship और एनामलीज, ताकि जो भी उस टैक्स की कैलकुलेशन करने में जो प्रॉब्लम आ सकती है उसे अवॉइड किया जा सके। कोई बेकायदगी आ सकती है, एनॉमलीज मीन्स बेकायदगी आ सकती है, तो उसे अवॉइड किया जा सके। तो एक्स्ट्रा स्टैट्यूटरी कंसेशन में रिलैक्सेशन अलाउ की जाती है सर्टन सर्कमस्टांसेस में टू अवॉइड अनड्यू हार्डशिप और एनॉमलीज। नेक्स्ट है internal HMRC manual. It gives guidance on interpretation of law. ये गाइडेंस देता है कि लॉ को कैसे इंटरप्रेट किया जाए, लेकिन ये सिर्फ एचएमआरसी स्टाफ के लिए, ये गाइडेंस कि लॉ को कैसे इंटरप्रेट किया जाए, this is for HMRC staff, available है पब्लिक के लिए, but it is issued for the guidance of HMRC staff. तो उसे नाम दिया जाता है internal HMRC manual. Again internal HMRC manual क्या है? ये आपके पास लॉ की इंटरप्रिटेशन करता है, लेकिन it is produce for HMRC staff, ये एचएमआरसी स्टाफ के लिए प्रोड्यूस किया जाता है। Available to the public, public को भी अवेलेबल है। नेक्स्ट है HMRC website, leaflet and booklets. ये एक्सप्लेनेशन देते हैं टैक्स इश्यूज की in a non technical language, यानी जिसमें, जिसे इजीली अंडरस्टैंड कर सके जनरल पब्लिक। इसमें एचएमआरसी वेबसाइट पे, एचएमआरसी लीफलेट में, बुकलेट्स में एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड की जाती है टैक्स इश्यू की नॉन टेक्निकल लैंग्वेज में जनरल पब्लिक को। नेक्स्ट है डिटेल टेक्निकल गाइडेंस। ये इशू की जाती है टैक्स एजेंट्स और एडवाइज़र को। ये किसके लिए इशू की जाती है? Detail technical guidance tax agents and adviser के लिए, ताकि उन्हें एक्सप्लेन किया जाए tax issue in more technical detail, उन्हें टेक्निकल डिटेल में टैक्स इश्यूज को एक्सप्लेन किया जाए। HMRC briefs provide detailed technical guidance on specific tax issue arises during the tax year. तो आपके पास एचएमआरसी ब्रीफ्स में डिटेल टेक्निकल गाइडेंस दी जाती है किसी स्पेसिफिक टैक्स इशू पे, उन स्पेसिफिक टैक्स इशू पे जो during the tax year arise हुए हैं, राइट।
अब हम बात करते हैं कुछ टर्म्स की, जैसे है tax avoidance and tax evasion. Tax avoidance कहा जाता है कि जहाँ पे आप लॉ को एक्सप्लॉइट करते हैं, लॉ को यूज़ करते हैं अपनी लाइबिलिटीज़ को रिड्यूस करने के लिए, तो ये आपके लिए अनलॉफुल नहीं है। जहाँ पे इंडिविजुअल या कंपनी लीगली एक्सप्लॉइट करते हैं tax system को ताकि अपनी टैक्स लाइबिलिटीज़ रिड्यूस कर सकें। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो हमारे पास ये जो करंट टैक्स ईयर है ये स्टार्ट होता है सिक्स अप्रैल ट्वेंटी टू को और एंड होगा फिफ्थ अप्रैल ट्वेंटी थ्री को। तो अगर आप मार्च ट्वेंटी थ्री में एसेट सेल करते हैं, मार्च ट्वेंटी थ्री में, if you are selling asset in March twenty three, तो it might be possible कि इस साल आपने काफ़ी ज़्यादा इनकम हासिल की है तो आपको उस एसेट को सेल करने पे हायर रेट पे टैक्स पे करना पड़े, राइट। अब इस बात को आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं? आप बजाय इस एसेट को मार्च 23 में सेल करने के आप अप्रैल या मई 23 में सेल करें, तो क्या फ़र्क पड़ेगा अप्रैल या मई 23 में सेल करने से? आपका टैक्स ईयर चेंज हो जाएगा और next year might be possible कि आपको कम रेट पे टैक्स पे करना पड़े। So that is how tax year को यूज़ करते हुए आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को कम कर सकते हैं। जबकि टैक्स एवेजन क्या है? जहाँ पे पर्सन या कंपनी जो है इलीगली टैक्स अपना बचाते हैं। कुछ बिजनेस के स्टेट ऑफ अफेयर्स जो हैं वो छुपा लिए जाते हैं, कंसील किए जाते हैं ट्रू स्टेट ऑफ अफेयर, या फिर फॉल्स इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। एग्जाम्पल इसकी है not informing H M R C about the tax you owe. आपको जो टैक्स पे करना है आप उसके मुतालिक एच एम आर सी को नहीं बता रहे, जैसे बिजनेस प्रॉफिट के मुतालिक नहीं बता रहे। डिक्लेयर कर रहे हैं रॉन्ग इनकम, क्लेम कर रहे हैं tax refund a person और कंपनी नॉट इंटाइटल टू। आप ऐसा टैक्स क्लेम कर रहे हैं जो आप हकदार नहीं हैं क्लेम करने के। नेक्स्ट आ जाता है डबल टैक्सेशन एग्रीमेंट कि अगर आप यूके में के सिटीज़न हैं और आप अमेरिका में भी अर्निंग अर्न कर रहे हैं तो ऐसी सूरत में आपको यूके में भी और अमेरिका में भी दोनों जगह टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ऐसी सूरत में गवर्नमेंट्स ने कुछ टैक्स एग्रीमेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ साइन किए हुए हैं जिन्हें नाम दिया जाता है डबल टैक्सेशन एग्रीमेंट। अब इनका इफेक्ट क्या है? या तो आपको इस सिलसिले में यूके में टैक्स ही नहीं पे करना पड़ेगा, या फिर आपने जो बाहर यूएसए में टैक्स पे किया है उस पर आपको कुछ कंसेशन दे दी जाएगी, और इसकी कोई कैलकुलेशन वगैरह आपके F6 के कोर्स में नहीं है। So these are defined as such agreement treaties take precedence over domestic UK tax law and either exempt overseas income from tax, बाहर की इनकम को एग्जेम्प्ट कर देते हैं टैक्स से इन यूके, यूके में, और provide relief where tax is suffered in two countries on same income. और अगर एक ही इनकम पे दो डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट टैक्स आपको इम्पोज किया जा रहा है तो उस पर आपको कंसेशन दे दी जाती है।
नाउ हम बात करते हैं कि टैक्स एडवाइज़र या जो टैक्स एजेंट है, जो टैक्स की कैलकुलेशन करके देते हैं इंडिविजुअल को, these are said to be professional person, इन्हें प्रोफेशनल पर्सन कहा जाता है। तो इनके लिए कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं। उन फंडामेंटल प्रिंसिपल में पहली बात आ जाती है ऑब्जेक्टिविटी। पांच प्रिंसिपल्स हैं, ये ऑडिट के कोर्स में भी आपके पास डिफाइन किए जाते हैं। फर्स्ट ये है कि मेंबर जो है किसी भी तरह से बायसनेस को, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को या दूसरों के इन्फ्लुएंस को नहीं इतना ज़्यादा असरअंदाज होना देगा कि वो उनकी ऑब्जेक्टिविटी को ओवरराइड करें। Member should not allow biasness, conflict of interest or influence of others to override objectivity. Second point ये है कि professional competence and due care, यानी जो इंडिविजुअल पर्सन है वो अपनी कंपिटेंसी लेवल, अपनी नॉलेज, अपनी स्किल अप टू डेट रखेगा ताकि वो अपने क्लाइंट को up to date services provide कर सके। What is mean by professional competence and due care? It means that the individual जो कि ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है वो अपनी नॉलेज, अपनी स्किल अपडेट रखेगा, जो भी चेंजेस आ रही हैं उस सर्टन प्रोफेशन में उससे बाखबर होगा ताकि अपने क्लाइंट्स को up to date services provide कर सके। थर्ड पॉइंट है प्रोफेशनल बिहेवियर, मींस प्रोफेशनल या इंडिविजुअल जो भी पर्सन है वो कोई ऐसा एक्ट नहीं करेगा कि जिससे उसके प्रोफेशन की बदनामी हो। He will avoid any act that can discredit the profession. Integrity means he should be straightforward and honest in all his business and personal relationship. वो स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड ऑनेस्ट रहता है। अनकॉन्फिडेंशियलिटी, अगर उसे कोई इन्फॉर्मेशन हासिल हुई है तो वो उस इंफॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियल रखेगा, किसी को डिस्क्लोज़ नहीं करेगा। हाँ, देर आर सर्टन सिचुएशन कि जहाँ पे उसे डिस्क्लोज़ करना उसके लिए लाजमी हो जाता है, जैसे कि अगर क्लाइंट जो है मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है तो ऐसी सूरत में ये प्रोफेशनल की ड्यूटी है कि इस फैक्ट को डिस्क्लोज़ करे। और साथ ही कोई भी जो कॉन्फिडेंशियलिटी के हवाले से उसने जो इन्फॉर्मेशन हासिल की है, उस बिज़नेस के बारे में हासिल की इन्फॉर्मेशन, वो पर्सनल पर्पस के लिए, पर्सनल एडवांटेजेस के लिए भी यूज़ नहीं करेगा। एच एम आर सी रिमेंबर वो इदारा है कि जो एडमिनिस्टर करता है tax system को यूके में। तो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन एच एम आर सी को प्रोवाइड करनी चाहिए। मेंबर जो है वो किसी भी तरह से क्लाइंट को असिस्ट नहीं करेगा कि वो किसी भी तरह से प्लान करें या कमिट करें कोई ऑफेंस। अगर मेंबर जो है उसे कभी क्लाइंट की टैक्स इरेगुलरिटी के बारे में पता चल जाए तो उसे क्या करना चाहिए। फर्स्ट बात यह कि उसे डिस्कस करना चाहिए क्लाइंट के साथ।
और इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि प्रॉपर डिस्क्लोजर जो भी इरेगुलरिटी है उसके प्रॉपर डिस्क्लोजर्स किए जाएं। इसके अलावा मेंबर को एक्सप्लेन करना है क्लाइंट को कि वो इस बात को एचएमआरसी को नोटिफाई करे एज सुन एज पॉसिबल। और क्लाइंट को मेंबर ने ये भी बताना है कि अगर वो ये एचएमआरसी को नोटिफाई नहीं कराता तो उसके क्या नताइज हो सकते हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि अगर क्लाइंट रिफ्यूज़ कर दे कि उसने फुल एंड प्रॉम्प्ट डिस्क्लोजर नहीं देना, तो member must write, remember that these are the small points जो कि पूछे जा सकते हैं आपसे एमसीक्यूज में। Member must write and explain potential consequences, कि क्या पोटेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं इस बात के कि मेंबर जो है वो रिटर्न में बताएगा, एक्सप्लेन करेगा और ये भी कंसिडर करेगा कि वेदर अमाउंट इज़ मटीरियल, यानी जिस अमाउंट के हवाले से उसने इरेगुलरिटी की है, मिसस्टेटमेंट की है, वो मटीरियल है या नहीं है। और अगर ये मटीरियल है तो whether to act for client, और अगर ये मटीरियल है तो उस मेंबर को क्या क्लाइंट के लिए एक्ट करना चाहिए। Member should cease to act for client, member को ऐसी सूरत में क्लाइंट के लिए एक्ट करना नहीं चाहिए। And also inform HMRC in writing, और एचएमआरसी को भी ये बात बता देनी चाहिए इन राइटिंग कि अब वो इस क्लाइंट के बिहाफ पे उसके एजेंट के तौर पे काम नहीं कर रहा। But without disclosing the reason, लेकिन मेंबर एचएमआरसी को रीज़न नहीं बता सकता कि क्यों मैं इसके लिए काम नहीं कर रहा, इसने ये सर्टन इरेगुलरिटी की है। ये बात मेंबर या टैक्स एडवाइज़र एचएमआरसी को नहीं बता सकता। तो ये भी बात एक एमसीक्यू में पूछी गई है कि अगर एक मेंबर क्लाइंट के लिए एक्ट नहीं कर रहा, he cease to act for the client, so क्या उसे एचएमआरसी को बताना चाहिए कि वो क्यों नहीं काम कर रहा? So answer is no, he is not allowed to inform HMRC the reason, right. अब बात करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग रेगुलेशन की। मनी लॉन्ड्रिंग है क्या? बेनिफिटिंग फ्रॉम और concealing the proceed of crime, जुर्म से हासिल होने वाली अमाउंट को कंसील करना, छुपाना या उससे बेनिफिट हासिल करना। रेगुलेटेड सेक्टर में जो बिजनेस है उसके लिए लाजमी है कि वो एमएलआरओ अपॉइंट करें, money laundering reporting officer, MLRO money laundering reporting officer. तो रेगुलेटेड सेक्टर में बिजनेस के लिए लाजमी है कि वो अपॉइंट करें एमएलआरओ। एमएलआरओ डिसाइड करेगा कि किसी ट्रांजैक्शन को रिपोर्ट करने की ज़रूरत है या नहीं, किसको? नेशनल क्राइम एजेंसी को, NCA, national crime agency.
टिपिंग ऑफ कहते हैं कि अगर एक मेंबर को पता चल गया कि क्लाइंट जो है वो इन्वॉल्व है मनी लॉन्ड्रिंग में और वो मेंबर क्लाइंट को बता देता कि भी मैं तुम्हारे मुतल्लिक नेशनल क्राइम एजेंसी को या एम एल आर ओ को बताने लगा हूँ कि तुम इन्वॉल्व हो मनी लॉन्ड्रिंग में, तो ये बात मेंबर का कहना भी हिंट देना है क्लाइंट को कि भाई तुम छुपा लो जितना छुपा सकते हो, तो इसे नाम दिया जाता है टिपिंग ऑफ। तो ये भी अलाउ नहीं है। Report to National Crime Agency does not remove the requirement to disclose the HMRC. इसके अलावा अगर आपने मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से रिपोर्ट कर दी है नेशनल क्राइम एजेंसी को, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि अब आपकी रिक्वायरमेंट कि आपने इस फैक्ट को एच एम आर सी को डिस्क्लोज़ करना था वो ख़त्म हो गई है। एच एम आर सी को भी इन्फॉर्म करना है आपने as a member. Penalty 50,000 की है for dishonest act of agent, और एच एम आर सी चाहे तो may publish the detail of tax agent अगर पेनल्टी 5,000 से एक्सीड कर दे। तो ये एच एम आर सी पे डिपेंड करता है कि अगर पेनल्टी 5,000 से ज़्यादा है तो इस बात को पब्लिश कर दे। इसके अलावा HMRC can access working paper of dishonest worker. So this is, uh, we are just following the sequence of, uh, Kaplan book और, uh, उसके मुताबिक फर्स्ट चैप्टर में जो आपके पास बेसिक इंट्रोडक्शन है tax system का उसके बारे में बात की गई, कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में बात की गई और इसमें इस बात का ख्याल रखा गया है। So, uh, all the extracts from both the books, both the publisher, वो सारे नोट्स में शामिल की गई हैं ताकि कोई पॉइंट मिस ना हो और आपकी एक कंप्रीहेंसिव अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो टॉपिक के बारे में। तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा इंशाल्लाह tomorrow, and that is about basis for computation.